फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel EDUCATION HUB H.R.I में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपके लिए पर्यावरण के कि कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आई हूँ। पहला है, लवणीय मृदा में कौन सी फसल अच्छी तरह नहीं होती है? ए गेहूं, बी चावल, सी मटर, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है डी, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर दूसरा, मुंबई एवं कोलकाता समान शहरों में मुख्य प्रदूषक हैं। A ozone, B carbon monoxide एवं सल्फर के ऑक्साइड, सी हाइड्रोकार्बन, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है बी कार्बन मोनोऑक्साइड एवं सल्फर के ऑक्साइड। क्वेश्चन नंबर तीसरा, घर के कचरे में पॉलीथीन होता है। ए अजैव निम्नकरणीय प्रदूषक, बी जैव निम्नकरणीय प्रदूषक, सी हाइड्रोकार्बन, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ए अजैव निम्नकरणीय प्रदूषक। क्वेश्चन नंबर चौथा, तालाब के पारिस्थितिक तंत्र की प्लवी वनस्पति का उदाहरण है। A diatoms, B crustacean, C hydrilla, D Volvox. तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है सी हाइड्रिला। क्वेश्चन नंबर पांचवा, पारिस्थितिकी तंत्र में प्रथम स्तर कहलाता है। ए पोषी स्तर, बी उपभोक्ता स्तर, सी उत्पादक स्तर, डी शाकाहारी स्तर। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है डी शाकाहारी स्तर। क्वेश्चन नंबर छठवां, जल चक्र को नियंत्रित करता है। ए घास स्थल, बी वन, सी पादप प्लवक, डी उपरोही। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है बी वन। क्वेश्चन नंबर सातवां, पारिस्थितिक पिरामिड कितने प्रकार के होते हैं? ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। तो इसका राइट आंसर है बी तीन होते हैं। क्वेश्चन नंबर आठवां, पारिस्थितिक तंत्र में होते हैं। ए जैविक तथा अजैविक घटक, बी पादप तथा जंतु, सी उत्पादक तथा उपभोक्ता, डी शाकाहारी तथा मांसाहारी। इसका राइट आंसर है ए जैविक तथा अजैविक घटक।
फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर नौवां, उत्पादक का उदाहरण है। ए हरे पादप, बी शाकाहारी जीव, सी मांसाहारी जीव, डी अपघटक। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ए हरे पादप। क्वेश्चन नंबर दसवां, ऊर्जा का पिरामिड होता है। ए सदैव सीधा, बी सदैव उल्टा, सी उल्टा तथा सीधा, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ए सदैव सीधा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पोषी स्तर बनता है। ए केवल पादप से, बी केवल जंतुओं से, सी केवल मांसाहारी से, डी खाद्य श्रृंखला से जुड़े जीवों से। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है डी खाद्य श्रृंखला से जुड़े जीवों से। क्वेश्चन नंबर बारहवां, मुख्य प्रदूषक कारक है। ए मनुष्य, बी जंतु, सी हाइड्रोकार्बन, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ए मनुष्य। क्वेश्चन नंबर तेरह, डीडीटी है एक। ए अजैव निम्नकरणीय प्रदूषक, बी जैव निम्नकरणीय प्रदूषक, सी एंटीबायोटिक, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ए जैव निम्नकरणीय प्रदूषक, अजैव निम्नकरणीय प्रदूषक। क्वेश्चन नंबर चौदह, मनुष्य जाति के लिए वातावरणीय अंतिम संकट है। ए वायु प्रदूषण, बी शोर प्रदूषण, सी जल प्रदूषण, डी नाभिकीय शीत। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है डी नाभिकीय प्रदूषण। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, खाद्य श्रृंखला में सबसे कमजोर कड़ी है। ए प्राथमिक उपभोक्ता, बी प्राथमिक उत्पादक, सी द्वितीय उपभोक्ता, डी तृतीय उपभोक्ता। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है डी तृतीय उपभोक्ता। क्वेश्चन नंबर सोलह, पौधे मृदा से अवशोषित करते हैं। ए आर्द्रता जल, बी कोशिका जल, सी गुरुत्वीय जल, डी ए एवं सी दोनों। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है बी कोशिका जल।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, समुद्र के किनारे मिलने वाले पादप होते हैं। ए लवण मृदोद्भिद, बी हीलियोफाइट, सी जलोद्भिद, डी मृतजीवी। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर है ए लवण मृदोद्भिद। क्वेश्चन नंबर अठारह, इडेफिक फैक्टर संबंधित है। ए मृदा से, बी मनुष्य से, सी जंतु से, डी तापमान से। तो इसका राइट आंसर है ए मृदा से। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, वाटर लॉगिंग संबंधित है। ए मृदा से, बी वन से, सी मृदा व जल दोनों से, डी जल से। तो इसका राइट आंसर है सी मृदा व जल दोनों से। क्वेश्चन नंबर बीसवां, कौन सी सदी ध्वनि प्रदूषण के लिए जानी जाती है? ए सोलहवीं सदी, बी अठारहवीं सदी, सी सत्रहवीं सदी, डी बीसवीं सदी। तो इसका राइट आंसर है डी बीसवीं सदी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, भूमि के बंजर होने का प्रमुख कारण है। ए शहरीकरण, बी अम्लीय वर्षा, सी अतिचारण, डी कृषि विधियाँ। तो इसका राइट आंसर है बी अम्लीय वर्षा। क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग वनों पर आधारित उद्योग है? ए कांच उद्योग, बी सीमेंट उद्योग, सी रसायन उद्योग, डी कागज उद्योग। तो फ्रेंड इसका राइट आंसर है सी रसायन उद्योग। क्वेश्चन नंबर तेईसवां, पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ था? ए उन्नीस सौ बानवे, बी उन्नीस सौ बहत्तर, सी उन्नीस सौ अठहत्तर, डी उन्नीस सौ इक्यानवे। तो इसका राइट आंसर है बी उन्नीस सौ बहत्तर। क्वेश्चन नंबर चौबीस, सूर्य के प्रकाश में कौन सा रंग दिखने योग्य नहीं है? ए लाल, बी हरा, सी सफेद, डी नीला। तो इसका राइट आंसर है सी सफेद। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.